नमस्कार दोस्तों मेरे चनल में आपका स्वागत है आज के इस वीडियो में मैं आपको बॉट कंपनी के इस स्पीकर के बारे में एक डीटेल रिव्यू देने वाला हूं इस रिव्यू में मैं आपको बताऊंगा कि ये स्पीकर आप लोगों के लिए आपके सिंगल यूज के लिए जैसे आप इसे घर में यूज करते हैं या ओफिस में यूज करते हैं ये किस तरह का साबित होने वाला है तो ये एक हैंड ओन रिव्यू है इस रिव्यू में मैं आ तो आगे तक वीडियो को देखते रही है एक एक चीज आपको इस वीडियो में मिल जाएगी इस स्पीकर के बारे में तो इस स्पीकर का मॉडल है बॉट स्टोन वन सेवन्टी यह एक Bluetooth स्पीकर है जो की एक true wireless function के साथ आता है जैसे कि इसमें यहां दिया हुआ भी है बाकी देखते हैं इसके चारो तरफ इसके बारे में क्या लिखा हुआ है यह इसमें दिया हुआ है क्या क्या चीज़े इसमें निकलने वाली है स्पीकर यूजर मैनुवल माइक्रो यू ओपन करेंगे ओपन करने के बाद इसमें सबसे पहले स्पीकर यह निकलेगा यहां पर यह तरह से रख़ा बात आए च्वाट यह पिन्य के अंदर स्पीकर है तो और निसे भी निकाल लेते हैं यह स्पीकर आपको दिखेगा सबसे पहले और इसके अलावा बॉक्स में इसमें मिलेगा दूसरे में इसमें आपको यूएसबी एक माइक्रो यूएसबी केवल मिलेगा इसको चार्ज करने के लिए तो मैं चीजों को यहां से अठा देता हूं और में चीज के ऊपर मतलब में अपने प्रोड़क्ट है उसके उपर आते हैं लाकि साइड में इसके एक वारंटी कार्ड है एक वनियर वारंटी इसमें मिली है आपको यह इसका मेंबर्शिप कार्ड है बॉट का यह इसका बिल है आप दिल भी मैं आपको दिखा देता हूं तो मैं इसके साथ शुरू करता हूं तो यह आपके सामने स्पीकर है बहुत ही वेट में बहुत अच बहुत अच्छा फैब्रिक इसमें दिया हुआ है बहुत सॉलिड है अब इसके बारे में आपको डीटियल में बताता हूं यह बॉट स्टोन वन सेवंटी है यह 5 वॉट का यह स्पीकर है अगर आप इसे वाट में आते हैं तो इसके बैक अप की बात करता हूं जब मैं इसे च चार्ज कर सकते हैं और चार्ज होने के बाद आपका यह लगभग 6 गंटे यह प्रॉपर चल सकता है अगर आप इसमें म्यूजिक कंटीनियूसली बजाते हैं तो छे गंटे आपको चल जाएगा इसमें आपको 1800 म.h की बैटरी इसमें दी गई है जो इसके 6 गंटे के बैक अ को कवर कर लेती है और चार्ज होने में धाई गंटे का टाइम लेती है अगला में इसकी connectivity की बात करूंगा यह Bluetooth 4.2 को सपोर्ट करता है जिसमें कि आप बहुत आसानी से इसे connect कर सकते हैं अराम से किसी भी phone के साथ किसी laptop के साथ या कि भी device के साथ आप इसे connect कर सकते हैं wireless जो Bluetooth को सपोर्ट करती है यह Bluetooth 4.2 को सपोर्ट करता है पूरी तरह से और जब आप इसे एक बार connect कर लेंगे तो यह लगभग 15 मीटर की दूरी से receive कर सकता है Bluetooth signals को और अच्छे से काम करेगा अब इसके physical की बात करते हैं जो physically जो इसमें body की दीवी है यह बहुत अच्छे fabric की बनाई यह जो आपको दिख रहा है यह नैट सा जो है दिखने में यह तरह का फैब्रिक है और उपर यह rubber body है बीच में अंदर इसमें plastic लगाए गई है तो यह इस तरह का इसका फैब्रिक है बहुत यह वेट में बहुत light है इसके वजह से क्योंकि यह प्लास्टिक का बना हुआ है और इसको इस तरह से बनाया गया है कि यह काफी मतलब light रहे अगर आप इसे use कर रहे हैं तो आपको यह थोड़ा वेट फुल ना लगे light ही लगे अब इसकी अगर मैं connectivity की बात करता हूं तो आप इसे Bluetooth से connect कर सकते हैं ox cable से आप इसे चला सकते हैं 3.5 mm के ox cable को जोड कर आप इसे चला सकते हैं उसके लए मैं आपको दिखा देता हूं यहाँ पीछे से इसको खोलना होता है और यहां पर आप देख लीजिए यह 3.5 mm का aux cable का jack है यहां से आप aux cable लगा के जोड़ सकते हैं यह charging के लिए port दिया हुआ है micro usb का इसमार आप 5 volt का कोई भी आप इसमें charger लगा के इसे charge कर सकते हैं यह micro sd card के लिए इसमें port दिया हुआ है इसमें आप card लगा कर यानि memory card लगा कर भी आप इसे चला सकते हैं और यह जो आप hole देख रहे हैं यह reset करने के लिए इसमें दिया हुआ हुआ है यहां पर आप pin लगा के इसे कभी भी अगर यह कुछ दिक्कत करता है तो आप इसे यहां से reset भी कर सकते हैं तो यह इसका पीछे का पैनल हो गया और मैं आपको इसके बारे में बता रहा था तो यह इसकी connectivity है यह आपके इसमें आगे controls दिये हैं इस बटन से यह जो प्ले का बटन आपको दिख रहा है इससे यह on होता है इसे जब आप तीन सेकिंड तक इसमें ब्लू कोलर की इसमें ग्लाइड जलेगी और यह रेडी टू पेर इसमें हो जाएगा आप अपने किसी भी फोन में या लैप टॉप में उसको connectivity को ओपन करके वहां से इसे कर सकते हैं और इसी बटन से आप इसको प्ले और पॉस कर सकते हैं किसी भी सांग को चाहे वह यूट्व पे चल रहा हो चाहे गुगल म्युजिक पे चल रहा हो या फिर आपके किसी भी दिवी पर चल रहा हो यह वाल्म कंट्रोल के लिए बटन धी एससे वाल् JE shutdown होगा इससे उप गाने को सरब कर सकते हैं पिर इसे से memf Canada собой आपको मिला हूं आप अगर इसको अपने फोन से कनेक्ट रखते हैं और आपका कोई कॉल आ जाता है तो आप इसी पर कॉल उठाके इसके माइक से ही आप डिरेक्टली बात कर सकते हैं और मैं आपको इसकी और एक अच्छी चीज बतायता हूं यह ट्रू वायरलेस फंक्शन को सपोर्ट करता है उसका मतलब होता है कि आप एक साथ अगर आप दो स्पीकर भी जोड़ते हैं अपने फोन से तो यह दोनों एक साथ कनेक्ट हो जाएंगे और बिल्कुल एक ही ट्यूनिंग में यह प्ले करेंगे म्यूजिक को दोनों में सेम अवाज आएगी आपको थोड़ा सा भी इसमें दिले नहीं देखेगा यह इसका अच्छा फंक्शन है इसकी मैं बात करता हूं आपको वायर जो इसका वाटर प्रूफ का जो होता है यह आई पी एक सिक्स वर्जन को सपोर्ट करता है अभी आप देखें कि तो आई पेस आई पेक सेविन भी आता है पर सिक्स भी काफी ठर्म नहीं है पर काफी हद तक यह वाटर रेसिस्ट है और स्वेड रसिस्ट है आप इसे पानी में तो डालेंगे अने अगर आप यूज कर रहें है पर फिर भी थोड़बोत अगर पानी से ने पलगाने के लिए नहीं है तो इसकी ब्लू कलर की लाइट थी यह य्यार्ट हो जाएगी इसका मताब समझ सकते हैं कि फुली चार्ज हो गया है और आप इसे हटा दीजिएगा इसका जो फुल बैक अप है वो मैंने आपको बता दिया है यह कंपनी इसको छे गंटे के लिए क्लेम कर रहे है पर यह साड़े पांच से छे के बीच तक ही चलता है और बाकि जैसे पुराना हो जाएगा तो आप देखेंगे कि थोड़ा थोड़ा कम होता जाता है बाकि इसकी आपको एक अच्छी बात है कि यह बहुत लाइट वेट है इसमें हैं करने के लिए एक हुक भी दिया हुआ है आप यहां से हैं कर सकते हैं कहीं भी और एक पार्टी में इस इस दूर से नहीं सुनाइगी कि आपके गाने में आपके रूम में कोई गाने बज रहे हैं या फिर आप पा करना है बहुत अच्छी बात है लास्ट में फिसके प्राइज मेंस कि बात करता हूं तो इसका जो प्राइस है आपके लिए काफी होगी आप बिल्कुल अच्छे से सैटिस्वाई होंगे इससे और क्यूंकि इसकी जो वह इसकी क्लेरिटी है वह भी बहुत अच्छी है अभी मैं अपने ही फॉन से वीडियो बना रहा हूं नहीं तो मैं आपको इसकी आवाज भी सुना के दे देता इस वी काफी सर्च करने के बाद तो अगर आप मुझे जो मैंने आपको इन्फोर्मेशन इसके बारे में दी है अगर आपके लिए किसी भी तरह से हल्फुल हुई है तो आप मुझे सपोर्ट कर सकते हैं मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूँगा अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो आप मेरे लिंक से खरीद लिए जाएगा उससे मुझे थोड़ा सा सपोर्ट इसमें मिल जाएगा एमजान का लिंक में इसमें आपको डाल दूँगा और अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए व वो आपको आपके चैनल पर नॉटिफिकेशन में मिल जाएगे